हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आपका Technical Sandeep Guru चैनल में। आज हम इस वीडियो में फिटर के बहुत ही महत्वपूर्ण वस्तुनिष्ठ प्रश्न उत्तर को लेकर आए हैं, जो एक से लेकर पचास है और ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, जो एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। प्रश्न नंबर पहला, निम्न में से माप की विधि नहीं है। ऑप्शन ए प्रत्यक्ष माप, ऑप्शन बी तुलनात्मक माप, ऑप्शन सी रेडियस माप, ऑप्शन डी अप्रत्यक्ष माप। दोस्तों इसका उत्तर हो जाएगा तुलनात्मक माप, यानी option number B is right answer. ठीक है दोस्तों, प्रश्न नंबर दो देखते हैं। निम्न में से भारत में सबसे ज़्यादा पाए जाने वाला हेमेटाइट है। ऑप्शन ए मिश्रण, ऑप्शन बी आयरन अयस्क, ऑप्शन सी लोहा, ऑप्शन डी लोहा मिश्रण। दोस्तों इसका उत्तर हो जाएगा आयरन अयस्क। ठीक है दोस्तों, प्रश्न नंबर तीन आपके सामने है। ब्यूटेन फ्लेम और प्रोपेन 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 फ्लेम के अतिरिक्त अन्य कौन सी फ्लेम सोल्डर सोल्डर यानी सोल्डरिंग करने के लिए प्रयोग की जाती है? Option A methane flame, option B acetylene flame, option C S oxy acetylene flame, option D इनमें से कोई नहीं। दोस्तों उत्तर हो जाएगा ऑक्सी एसिटिलीन फ्लेम। दोस्तों प्रश्न नंबर पाँच चार आपके सामने है। एलन बोल्ट का होल बनाने के लिए चालीस ड्रिल का प्रयोग किया जाता है। Option A spiral, option B flutes, option C twist, option D multi diameter. दोस्तों ऑप्शन नंबर चार का उत्तर हो जाएगा मल्टी डायमीटर। ठीक है दोस्तों, प्रश्न नंबर पाँच आपके सामने है। धातु के स्प्रिंग निम्न में से किस यांत्रिक गुण के कारण बनाए जा सकते हैं? ऑप्शन ए चिमरता, ऑप्शन बी प्रत्यास्था, ऑप्शन सी प्लास्टिकता, ऑप्शन सी संपीड्यता। दोस्तों उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी प्रत्यास्था यानी इलास्टिसिटी। ठीक है दोस्तों, प्रश्न नंबर छः आपके सामने है दोस्तों। ऑक्सीजन गैस सिलेंडर को निम्न में से रंग से लेपित किया जा सकता है, किया जाता है। ऑप्शन ए काला, ऑप्शन बी लाल, ऑप्शन सी सफ़ेद, ऑप्शन डी भूरा। उत्तर हो जाएगा दोस्तों काला। Option number A is right answer. प्रश्न नंबर सात आपके सामने है दोस्तों। माइक्रोमीटर की अल्प माप कितने माइक्रोन की होती है, कितने माइक्रोन होती है? दोस्तों ऑप्शन ए एक, ऑप्शन बी दस, ऑप्शन सी सौ, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। दोस्तों उत्तर हो जाएगा दस, यानी option number B is right answer. ठीक है दोस्तों, प्रश्न नंबर आठ आपके सामने है। स्नेहकों को किस प्रकार वर्गीकृत किया गया है? दोस्तों ऑप्शन ए द्रव्य, ऑप्शन बी अर्धठोसीय, ऑप्शन सी ठोस, ऑप्शन डी ये सभी। दोस्तों इसका उत्तर हो जाएगा ये सभी। ठीक है दोस्तों, प्रश्न नंबर नौ आपके सामने है। निम्न में से रेडियल या जनरल बियरिंग में लोडिंग कहाँ पर होती है? ऑप्शन ए बियरिंग के अक्ष के समानांतर होती है, ऑप्शन बी बियरिंग के अक्ष के ऊर्ध्वाधर होती है, ऑप्शन सी इनमें लोडिंग बियरिंग अक्ष के समकोण पर होती है, उपयुक्त सभी। दोस्तों, प्रश्न नंबर नौ का जो उत्तर हो जाएगा, इनमें लोडिंग बियरिंग अक्ष के समकोण पर होती है, यानी option number C is a right answer. ठीक है दोस्तों, प्रश्न नंबर दस आपके सामने है, कम दूरी पर भार उठाने के लिए आप कौन सा होस्ट प्रयोग करेंगे? Option A differential chain hoist, option B screw gear chain hoist, option C wire rope hoist, option D ratchet operate chain hoist. दोस्तों, उत्तर हो जाएगा इसका रैचेट ऑपरेटेड चैन होस्ट, यानी option number D is right right answer. ठीक है दोस्तों, प्रश्न नंबर ग्यारह आपके सामने है, एक में चूड़ी के फ्लैंक फ्लैंकों के बीच की बीच का कोण निम्न में से होता है। ऑप्शन ए उनतीस डिग्री, ऑप्शन बी तीस डिग्री, ऑप्शन सी नब्बे डिग्री, ऑप्शन डी साठ डिग्री। दोस्तों, इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए उनतीस डिग्री। ठीक है दोस्तों, प्रश्न नंबर बारह आपके सामने है, कठोरीकृत तापक्रम सामान्य तापक्रम में तापक्रम से निम्न में से डिग्री सेल्सियस ज़्यादा होता है। ऑप्शन ए चालीस डिग्री, ऑप्शन बी सी साठ, ऑप्शन बी साठ डिग्री सेल्सियस, ऑप्शन सी पचास डिग्री सेल्सियस, ऑप्शन डी नब्बे डिग्री सेल्सियस। दोस्तों, इसका उत्तर हो जाएगा चालीस डिग्री सेल्सियस से अधिक होता है। ठीक है दोस्तों, प्रश्न नंबर तेरह आपके सामने है, यदि अवकाश कोण बहुत कम हो तो निम्न में से कौन बढ़ता है? ऑप्शन ए अवकाश कोण, ऑप्शन बी रैक कोण, ऑप्शन सी दोनों, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। दोस्तों, इसमें उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी रैक कोण। ठीक है दोस्तों, प्रश्न नंबर चौदह आपके सामने, उष्मा सह पदार्थ में प्राकृतिक अभ्रक का गलनांक निम्न में से होता है। ऑप्शन ए पंद्रह सौ डिग्री सेल्सियस, ऑप्शन बी चौदह सौ डिग्री सेल्सियस, ऑप्शन सी सोलह सौ डिग्री सेल्सियस, ऑप्शन डी पंद्रह सौ पचास डिग्री सेल्सियस। दोस्तों, इसका उत्तर हो जाएगा पंद्रह सौ डिग्री सेल्सियस। ठीक है दोस्तों, तो पंद्रह सौ डिग्री सेल्सियस हो जाएगा। प्रश्न नंबर अपन देख रहे थे बारह तेरह चौदह नंबर देख रहे थे। ठीक है दोस्तों, चौदह नंबर प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपके सामने पंद्रह सौ डिग्री सेल्सियस, यानी option number A is right answer. ठीक है दोस्तों, प्रश्न नंबर पंद्रह आपके सामने दिया है, ड्राइव शाफ्ट को रोके बिना ड्रिवन शाफ्ट को रोकने के लिए क्लच का प्रयोग किया जाता है, किस क्लच से सकारात्मक ड्राइव संभव है? डॉग क्लच, ऑप्शन बी कोणीय clutch, option C multiplate clutch, option D सिलेंड्री centrifugal clutch, option D centrifugal clutch. दोस्तों, इसका उत्तर हो जाएगा डॉग क्लच, यानी option number A is right answer. ठीक है दोस्तों, प्रश्न नंबर सोलह आपके सामने दिया है, निम्न में से नट को स्टड के साथ प्रयोग की नहीं किया जा सकता है। Option A locking nut, option B self locking nut, option C hexagonal nut, option D उपयुक्त सभी। दोस्तों, इसका उत्तर हो जाएगा सेल्फ लॉकिंग नट, यानी option number B is right answer. ठीक है दोस्तों, प्रश्न नंबर सत्रह दिया है आपके सामने, स्पार्क लाइटर का निम्न में से कार्य है। ऑप्शन ए इसका प्रयोग धातु को बचाने के लिए, ऑप्शन बी धातु से बर्तन बनाने के लिए, ऑप्शन सी इसका प्रयोग ज्वाला जलाने के लिए, ऑप्शन सी धातु से ऑक्सीजन बनाने के लिए। दोस्तों, इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी इसका प्रयोग ज्वाला जलाने के लिए किया जाता है। ठीक है दोस्तों, प्रश्न नंबर अठारह आपके सामने दिया, साधारणतः बेंच बाईस को वर्क वर्क बेंच पर निम्न में से ऊंचाई पर फिट किया जा सकता है। ऑप्शन ए दस सेंटीमीटर पर, ऑप्शन बी एक सौ बीस डिग्री एक सौ बीस सेंटीमीटर पर, ऑप्शन सी एक छः सेंटीमीटर, ऑप्शन डी एक सौ तीस सेंटीमीटर। दोस्तों इसका उत्तर हो जाएगा एक सौ छः सेंटीमीटर, यानी option number C is right answer. ठीक है दोस्तों, प्रश्न नंबर उन्नीस दिया आपके सामने, खराद मशीन को निम्न में से किस द्वारा किसके द्वारा विनिर्दिष्ट किया जाता है? ऑप्शन ए बेड की लंबाई से, ऑप्शन बी केंद्रों के बीच खराद खरादे जाने वाले जॉब की अधिकतम लंबाई, ऑप्शन सी टेल स्टॉक की लंबाई, ऑप्शन डी कैरेज की लंबाई गुणे चौड़ाई से। दोस्तों इसका इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी केंद्रों के बीच खरादे जाने वाले जॉब की अधिकतम लंबाई से। ठीक है दोस्तों, प्रश्न नंबर उन्नीस का उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। प्रश्न नंबर बीस देखते हैं दोस्तों, बेबिट मेटल I Z के निम्न में से प्रमुख मिश्रण है। Option A tin, option B जस्ता, ऑप्शन सी पीतल, ऑप्शन डी जिंक। उत्तर हो जाएगा दोस्तों C tin. Option number A is right answer. ठीक है दोस्तों, प्रश्न नंबर इक्कीस आपके सामने है, बी आई एस प्रणाली में निम्न में से विचलन है। ऑप्शन ए बीस, ऑप्शन बी सत्रह, ऑप्शन सी तेरह, ऑप्शन डी पच्चीस। दोस्तों इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी पच्चीस। ठीक है दोस्तों, प्रश्न नंबर बाईस आपके सामने है, एब्रेसिव कणों को बांधने के लिए किस रेजिन का प्रयोग किया जाता है? Option A synthetic resin, option B bakelite resin, option C red Monel resin, option D इनमें से कोई नहीं। दोस्तों इसका उत्तर हो जाएगा सिंथेटिक रेजिन। ठीक है दोस्तों, प्रश्न नंबर तेईस आपके सामने है, पाइप वाइस कार्य की तरह कार्य की सतह को निम्न में से बिंदुओं पर पकड़ता है। जो पाइप वाइस होता है वो कार्य की सतह को निम्न में से बिंदुओं पर पकड़ता है। ऑप्शन ए दो बिंदुओं पर, ऑप्शन बी तीन बिंदुओं पर, ऑप्शन सी एक बिंदु पर, ऑप्शन डी चार बिंदुओं पर। दोस्तों इसका उत्तर हो जाएगा दो बिंदुओं पर। ठीक है दोस्तों, प्रश्न नंबर चौबीस, बाहरी माइक्रोमीटर का माइक्रोमीटर का फ्रेम निम्न में से धातु का बना होता है। ठीक है दोस्तों, प्रश्न नंबर चौबीस का जो ऑप्शन दिया है, option A cast steel, option B chromium steel, option C high speed steel, option D high carbon steel. दोस्तों इसका उत्तर हो जाएगा cast steel. Option number A is right answer. चौबीस का जो उत्तर हो जाएगा option number A cast steel. ठीक है दोस्तों, प्रश्न नंबर पच्चीस आपके सामने दिया है, एसिटिलीन को सिलेंडर में स्टोर करने के लिए एक द्रव्य में घोल कर रखा जाता है, उसे निम्न नाम से पुकारा जाता है।
Option A ammonia, option B petroleum, option C पानी, ऑप्शन डी एसीटोन। दोस्तों इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी एसीटोन यानी एसीटिलीन। ठीक है दोस्तों, प्रश्न नंबर 26 आपके सामने दिया है, चैन को टेंशन देने के लिए निम्न में से स्प्रोकिट का प्रयोग किया जाता है जो फिक्स सेंटर्स के साथ स्प्रोकिट के बीच ड्राइव को ट्रांसमिट ट्रांसमिट करती है। Option A plate sprocket, option B idler sprocket, option C jockey sprocket sprocket sprocket, option D chain sprocket. दोस्तों इसका उत्तर हो जाएगा जैकी स्प्रोकिट यानी option number C is right answer. ठीक है दोस्तों, प्रश्न नंबर सत्ताईस आपके सामने है, उष्मा सह पदार्थ में अग्नि सह ईंटों की तापक्रम सहन शक्ति निम्न में से होती है। ऑप्शन ए 1550 फ़ारेनहाइट से 1650 फ़ारेनहाइट, ऑप्शन बी 1650 फ़ारेनहाइट से 1750 फ़ारेनहाइट, ऑप्शन सी 1850 फ़ारेनहाइट से 1950 फ़ारेनहाइट, ऑप्शन डी 1450 फ़ारेनहाइट से 1550 फ़ारेनहाइट। दोस्तों इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी 1650 फ़ारेनहाइट से 1750 फ़ारेनहाइट। ठीक है दोस्तों, प्रश्न नंबर अट्ठाईस आपके सामने दिया है, कतरनी को निम्न में से अन्य नाम से जाना जाता है। दस कतरनी जो होता है उसको अन्य और किस नाम से जाना जाता है। ठीक है दोस्तों, तो प्रश्न नंबर आपके सामने अट्ठाईस है, कतरनी को निम्न में से अन्य नाम से भी जाना जाता है। ऑप्शन ए दस्ती गियर, ऑप्शन दस्ती पियर, ऑप्शन सी दस्ती गियर गीपर, ऑप्शन सी डी दस्ती सीयर। दोस्तों इसका उत्तर हो जाएगा आपके सामने दस्ती shear, option number D is right answer. ठीक है दोस्तों, अट्ठाईस के बाद दोस्तों प्रश्न नंबर उनतीस देखते हैं, उनतीस क्या देता है। तो दोस्तों उनतीस प्रश्न नंबर उनतीस दिया आपके सामने, निम्न में से आरी की सेटिंग होती है। ऑप्शन ए टेढ़ी मेढ़ी सेटिंग, ऑप्शन बी तरंग सेटिंग, ऑप्शन सी कोई भी, ऑप्शन डी अ तथा ब। दोस्तों उत्तर हो जाएगा अ तथा ब यानी option number D is right answer. ठीक है दोस्तों, प्रश्न नंबर तीस आपके सामने दिया है, लोहारी गिरी शॉप में प्रयुक्त निहाई में स्थूलन स्थूलन ब्लॉक का निम्न में से कार्य हेतु होता है। ठीक है दोस्तों, तो ऑप्शन दिया है धातु की बेंडिंग, ऑप्शन बी धातु की ड्राइंग आउट, ऑप्शन सी धातु की जंपिंग, ऑप्शन डी धातु की कटिंग। दोस्तों इसका उत्तर हो जाएगा धातु की जंपिंग यानी option number C is right answer. ठीक है दोस्तों, प्रश्न नंबर इकतीस हम देखेंगे।
निम्न में से ऐसी धातु हैं जो तरल अवस्था में पाई जाती हैं। ऑप्शन ए पानी, ऑप्शन बी लोहा, ऑप्शन सी पारा, ऑप्शन डी टंगस्टन। यानी उत्तर हो जाएगा इसका दोस्तों पारा। Option number C is right answer. ठीक है दोस्तों, प्रश्न नंबर बत्तीस आपके सामने दिया है। निचला विचलन वह विचलन है जो साइज के निम्नलिखित सीमा बताता है। ऑप्शन ए अधिकतम, ऑप्शन बी विचलन, ऑप्शन सी शून्य, ऑप्शन डी न्यूनतम। दोस्तों इसका उत्तर हो जाएगा न्यूनतम। Option number D is right answer. ठीक है दोस्तों, प्रश्न नंबर तैंतीस आपके सामने दे ड्रिल निम्न में से कैसी प्रक्रिया है? ऑप्शन ए निर्मित वस्तुओं में धातु काटना, ऑप्शन बी निर्मित वस्तुओं में अनावश्यक धातु को धातु हटाना, ऑप्शन सी निर्मित वस्तुओं में छिद्र बनाने की, ऑप्शन डी निर्मित वस्तुओं का मापना। दोस्तों इसका उत्तर हो जाएगा प्रश्न नंबर तैंतीस का निर्मित वस्तुओं में छिद्र, निर्मित वस्तु में छिद्र बनाने। ठीक है दोस्तों, option number C is right answer. और प्रश्न नंबर चौंतीस देखते हैं दोस्तों, स्क्रैपिंग। स्क्रैपिंग करने के लिए जॉब को निम्न में से किसमें कसकर बांधा जाता है? Option A tool post, option B vice, option C bearing, option D इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी बी यानी वाइस। ठीक है दोस्तों, प्रश्न नंबर पैंतीस आपके सामने दिया है, निहाई निम्न में से धातु की बनी होती है। लो, ऑप्शन ए लोहा, ऑप्शन बी ढलवा इस्पात, ऑप्शन सी ढलवा लोहा, ऑप्शन डी तांबा। दोस्तों इसका उत्तर हो जाएगा ढलवा लोहा, ढलवा इस्पात। Option number B is right answer. ठीक है दोस्तों, प्रश्न नंबर छत्तीस आपके सामने है। फोर्ज या चक के ऊपर बने वृत्त निम्न उद्देश्य पर्पस की पूर्ति पूर्ति करते हैं। ऑप्शन ए चक की सुंदरता बढ़ाते हैं, ऑप्शन बी कार्यखंड को एक्यूरेट पकड़ते हैं, ऑप्शन सी चारों जॉब को बराबर दूरी पर खोलने में सहायक प्रदान करते हैं, ऑप्शन डी जॉ को उल्टा बनाने में सहायक सहायता करते हैं। ऑप्शन दोस्तों इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी चारों जॉ को बराबर दूरी पर खोलने में सहायता प्रदान करते हैं। ठीक है दोस्तों, प्रश्न नंबर सैंतीस आपके सामने दिया है। Centre lens centre centre lathe grinding में आने वाले दो दोष निम्न निम्न में से को कहते हैं। Option A levelling, option B zigzag, option C एक, ऑप्शन डी उपयुक्त सभी। दोस्तों इसका उत्तर हो जाएगा zigzag. Option number B is right answer. ठीक है दोस्तों, प्रश्न नंबर अड़तीस देखते हैं। अभ्रक, प्रश्न नंबर अड़तीस देखते हैं। अभ्रक ईंटों का इस्तेमाल फोर्ज भट्टी में निम्न में से लगने के लिए किया जाता है, लगाने के लिए किया जाता है। ऑप्शन ए ब्राह्म संरचना, ऑप्शन बी अस्तर, ऑप्शन डी सी तली संरचना, ऑप्शन डी ऊपरी संरचना। दोस्तों इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी अस्तर। ठीक है दोस्तों, प्रश्न नंबर उनतालीस आपके सामने, चांदी ब्रेजिंग के लिए पूरक क्षार में चांदी की मात्रा निम्न में से होती है। ऑप्शन ए अस्सी परसेंट, ऑप्शन बी पचास परसेंट, ऑप्शन सी सत्तर परसेंट, ऑप्शन डी साठ परसेंट। दोस्तों इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी साठ परसेंट। ठीक है दोस्तों, प्रश्न नंबर चालीस आपके सामने दिया है, दस्ती रिविटिंग करते समय रिविटिंग के निम्न में से दोष हैं। ऑप्शन ए प्लेटों का शीर्ष, ऑप्शन बी प्लेट तथा ड्रिल छिद्रों के बीच की रेशे होना, ऑप्शन सी प्लेटें टूटना, ऑप्शन डी उपयुक्त सभी। तो दोस्तों इस प्रश्न नंबर चालीस आपके सामने है दोस्तों। प्रश्न नंबर चालीस का जो उत्तर हो जाएगा दोस्तों प्लेटों प्लेट तथा ड्रिल छिद्र के बीच रेशे होना। ठीक है दोस्तों, यानी option number B is right answer. ठीक है दोस्तों, प्रश्न नंबर इकतालीस आपके सामने दिया है, निम्न में से कौन से रोप को वायर स्टैंडर्ड के विपरीत दिशा में घुमाकर बनाया जाता है? ऑप्शन ए नियमित lay rope, option B lag रे ले रोप, ऑप्शन सी उपयुक्त ले रोप, ऑप्शन डी निम्न में से कोई नहीं। दोस्तों इसका उत्तर हो जाएगा lag lay rope, option number B is right answer. ठीक है दोस्तों, प्रश्न नंबर बयालीस आपके सामने दिया है, हमारे देश में हमारे देश में फिट्स के लिए लागू किया गया है। Option A B I S, option B I S O, option C B S S, option D इनमें से कोई नहीं। दोस्तों option number A is right answer B I S. ये बी आई एस का फुल फॉर्म होता है bureau of Indian standard. Option number पैंतालीस, प्रश्न नंबर तैंतालीस दिया आपके सामने, सीसा भार में निम्न में से होता है हल्का, ऑप्शन ए हल्का, ऑप्शन बी भारी, ऑप्शन सी महंगा, ऑप्शन डी सस्ता। दोस्तों इसका उत्तर हो जाएगा भारी, option number B is right answer. ठीक है दोस्तों, प्रश्न नंबर चौवालीस आपके सामने दिया है, ड्रिलिंग करते समय रिमिंग अलाउंस रखा जाता है। Option A zero point zero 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 point zero zero six inch से zero point zero one five inch, option B zero point zero zero one inch से zero point zero zero four inch. ठीक है दोस्तों, प्रश्न ऑप्शन नंबर सी दिया आपके सामने zero point zero zero five से option zero point zero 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 one zero inch, option number D zero point zero zero two zero से zero point zero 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 three time zero eight nine. दोस्तों इसका उत्तर हो जाएगा option number A zero point zero zero six inch से zero point zero one five inch. ठीक है दोस्तों, ऑप्शन नंबर प्रश्न नंबर पैंतालीस आपके सामने दिया है, अपने देश निम्न में से तय की गई लिमिट्स, लिमिट एवं फिट की प्रणाली अपनाई जाती है? ऑप्शन ए ब्रिटिश मानक प्रणाली, ऑप्शन बी जर्मन मानक, option C Bureau of Indian Standard, option D निम्न में से कोई नहीं। दोस्तों इसका उत्तर हो जाएगा option number C Bureau of Indian Standard, जो अभी ऊपर बताया गया था। ठीक है दोस्तों, प्रश्न नंबर छियालीस आपके सामने है। टेपर शैंक ड्रिल में स्टैंडर्ड टेपर में बनाए जाने वाला रैंक रैक वाला भाग कहलाता है। Option A Morse taper, option B tang, option D C drift, option D spindle. दोस्तों इसका उत्तर हो जाएगा मोर्स टेपर। ठीक है दोस्तों, प्रश्न नंबर सैंतालीस आपके सामने दिया है। परस्पर झुकी हुई शाफ्ट को कपलिंग द्वारा जोड़ने के लिए निम्न का प्रयोग करेंगे। Option A flexible coupling, option B flange coupling, option C muff coupling, option D universal coupling. दोस्तों इसका उत्तर हो जाएगा universal coupling, option number D is right answer. ठीक है दोस्तों, प्रश्न नंबर अड़तालीस आपके सामने दिया, राट आयरन का गलनांक होता है। ऑप्शन ए बारह सौ डिग्री सेल्सियस, ऑप्शन बी सोलह सौ डिग्री सेल्सियस, ऑप्शन सी अठारह सौ डिग्री सेल्सियस, ऑप्शन डी इक्कीस सौ डिग्री सेल्सियस। दोस्तों इसका उत्तर हो जाएगा सोलह सौ डिग्री सेल्सियस, यानी option number B is a right answer. ठीक है दोस्तों, प्रश्न नंबर उनचास आपके सामने दिया है दोस्तों, बंधक में प्रयोग किए जाने वाले षष्ठभुजाकार हेड बोल्ट का ऊपर सिरा निम्न में से कोण पर चैम्फर होता है। ऑप्शन है नाइन्टी डिग्री, ऑप्शन बी पचहत्तर डिग्री, ऑप्शन सी तीस degree, option D forty five degree. दोस्तों इसका उत्तर हो जाएगा तीस डिग्री, यानी option number C is right answer. ठीक है दोस्तों, प्रश्न नंबर पचास आपके सामने दिया है, कठोरन के सिद्धांत में यांत्रिक गुण निम्न पर निर्भर करते हैं। ऑप्शन ए इस्पात में कार्बन की मात्रा, ऑप्शन बी इस्पात में टेम्परिंग की मात्रा, ऑप्शन सी इस्पात में कठोरता की मात्रा, ऑप्शन डी ठंडा करने की प्रक्रिया। दोस्तों इसका उत्तर हो जाएगा इस्पात में कार्बन की मात्रा, यानी option number A is right answer. ठीक है दोस्तों, आज हम इस वीडियो में टोटल एक से लेकर पचास वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न और उत्तर ऑब्जेक्टिव टाइप देखे हैं। आज हम इस वीडियो में बस इतना ही रखते हैं और उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगे लगा होगा। अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। ठीक है दोस्तों, और आज के वीडियो में बस इतना ही। तब तक के लिए जय हिंद।